हलो एवरिवान वेल्कम टू शादस कुजीन आज हम बनाएंगे धाबा पनीर मसाला इस वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ऐसे और वीडियोज के लिए बेल नोटिफिकेशन आइकन दबाएं हमें चाहिए तीन प्यास, तीन तमाटर, एक इंच अध्रक का तुकुडा, दो हरी मिर्च, पांसे छे लसन की कलिया और हरा दूर्च, यहाँ पर पनीर हमने लिया है धाइसोग्रम, घड़े मसाला में हमने लिया है दालचीनी, इलाइची, जावित्री, लवंग, चक्री फू सुख्य मसाला में हमें चाहिए नमक, हल्दी, लाल मिर्च पाउडर, काश्मेरी मिर्च पाउडर, धन्या जीरा पाउडर, बेसन और दही सबसे पहले पनीर ले और उसके पीसस कर ले, हमने यहां पर पनीर को जादा छोटा नहीं कट किया है, मीडियम साइज में कट किया है, इस तरह से अब पनीर के पीसस को मसाला लगाएंगे, मसाले में हमने लिया है, गरम मसाला, काश्मेरी लाल मिर्च और नमक, इसे अच्छे तरह से मिक्स करें, और एक एक पनीर को इन मसाले में अच्छी तरह से कोट कर दें, इस तरह से आप चाहें, तो पूरे पनीर को एक साथ भी मसाले में कोट कर सकते हों, यहाँ पनीर ना तूटे, इसलिए हम एक एक पीस लेकर उसमें मसाला कोट कर रहे हैं एक-एक पनीर को लेकर उसमें मसाला लगाने में टाइम थोड़ा जादा लगता है लेकिन पनीर तूटने के चांसस उतने ही कम हो जाते हैं सारे पनीर को हमने अच्छे से मसाला लगा लिया है अब इसे 5-10 मिनिट तक इसी तरह मैरिनेट होने दें प्यास ले और उसे बारिक कट कर ले प्यास जितने अच्छे से बारिक कट होगी आपकी ग्रेवी उतने ही अच्छी बनेगी आप चाहे तो प्यास को मिक्सर में क्राइंड करके उसका पेस्ट भी यूज़ कर सकते हैं प्यास बारिक कट करके रडी हो चुकी है इसी तरह से अदरग और लसन कभी हमने बारिक काट लिया है और हरी मिर्च को स्लिट कर लिया है अब टमाटर लें और उसे अच्छी तरह से कीस लें आप चाहे तो टमाटर को मिक्सर में पीस कर उसका पेस्ट भी यूज़ कर सकते हो टमाटर को कीसने से उसकी जो स्किन है वो अलग निकल आती है और इससे आपकी ग्रेवी काफी अच्छी बनती है इसी तरह से बाकी टमाटर को भी कीस कर रेडी कर लें पनीर को फ्राइ करने के लिए एक पैन ले उसमें एक बड़ा चमच तेल गर्म करें तेल हलका सा गर्म होने पर इसमें छोटी सी दालचीनी का तुकड़ा, दो लवंग और इलाची डाल कर इसे अच्छी तरह से भून लें लवंग और दालचीनी की खुश्पू अच्छी तरह से तेल में आ चुकी है अब उसी तेल में एक एक करके पनीर रखें और लो फ्लेम पर एक मिनट तक अच्छे से भून लें एक एक करके सारे पनीर को पल्टें और दुसरे साइट से भी आदे मिनट तक इसे अच्छे से लो फ्लेम पर भून लें पनीर की जो softness है वो बनी रहे इसलिए इसे ज्यादा नहीं भुनना है हलका सा भुनने के बाद इसे plate पर निकाल ले पनीर को fry करके बचे हुए तेल में एक छोटा चमच तेल और डाले और एक चमच घी डाले और इसे कर्म करें अब धाबा स्टाइल मसाला पनीर है तो थोड़ा तेल तो बनता ही है तेल अच्छे से गरम हो गई है अब सबसे पहले डालेंगे जीरा जीरा अच्छे से पकने के बाद एक एक करके सारे खड़ा मसाला डाल कर इसे अच्छे तरह से बून ले बारिक कटी हुई प्यास डालें और मीडियम फ्लेम पर अच्छी तरह से पकाएं प्यास को तब तक भूने जब तक वो हलकी सी ब्राउन ना हो जाएं प्यास हलकी सी ब्राउन होने पर बारिक कटी हुई अद्रक लसन डालें और एक मिनिट तक इसे अच्छी तरह से लो फ्लेम पर भून लें अद्रक लसन भी अच्छे से पक चुकी हैं अब रखेंगे सारण सुखा मसाला नमक, स्वात अनुसर, फल्दी, धण्या जिरा पावडर लाल मिर्च पाउडर ये कश्मेरी मिर्च पाउडर है हमने पनीर को मसाला लगाते वक्त भी रखा था और लाल मिर्च पाउडर रखकर इसे अच्छी तरह से मिक्स कर ले मसाला अच्छे से भून चुकी है अब हम इसमें दो छोटी चमच बेसन रखे और अच्छी तरह से बेसन पकने तक इसे लो फ्लेम पर पकाए बेसन ग्रेवी को गाढ़ा बनाने के लिए इस्तमाल किया जाता है सारे मसाले और बेसन भी अच्छे से पक चुकी है अब रखेंगे टमाटर और इसे लो फ्लेम पर अच्छे से मिक्स कर ले इसे तब तक मेडियम फ्लेम पर पकाना है जब तक टमाटर का पानी पूरी तरह से सूप चाय और उसमें से तेल निकलने लगे तमाटर ने साइट से तेल छोड़ना चालू कर दिया है इसे हम अब एक मिनट तक धख कर लो फ्लेम पर पकाएंगे एक मिनट हो गया है अब हम धकन निकाल के देखिए देखिए टमाटर के साइट से पूरी तरह से तेल निकल आई है किसी भी खाने का स्वाद तब भी आता है जब उसके सारे मसाले अच्छे से पक जाए अब इसे बीना धके दो मिनट तक लो फ्लेम पर और पकाएंगे जब मसाला तेल छोड़ने लगे और टमाटर का पाने भी पूरी तरह से सुख जाए तो समझ लीजिए आपका मसाला अच्छे से पक चुका है अब इसमें डालेंगे हरा धन्या और इसे एक मिनट तक लो फ्लेम पर भूनेंगे ताकि धन्या के पूरी स्वाद अच्छे से म मिक्स हो जाए फिर हम डालेंगे कसुरी मेथी और इसे एक मिनट तक भून लें अब रखेंगे पेटा हुआ दही को हमने पहले ही पेट कर रख लिया था दही ज्यादा खटी नहीं होनी चीए ये तो ग्रेवी काफी खटी बनेगी ग्रेवी में दही ना फटे इसलिए दो स से तीन मिनट तक मेडियम फ्लेम पर इसे लगातार हिलाते रहना है मसाले के साथ दही अच्छे से पक गई है अब रखेंगे इसमें पानी हमने यहाँ पर एक ग्लास पानी रखा है ग्रेवी आपको जितनी ठीक चीए उसे हिसाब से पानी एज्जस करें ग्रेवी में अच्छे से उबाल आने तक इसे मिडियम फ्लेम पर पकाए अब पनीर डाले और लो फ्लेम पर दो से तीन मिनट तक अच्छे से पकाए ग्रेवी में दही रखने से काफी अच्छा स्वाद आता है साथ में इसका टेक्स्चर भी काफी अच्छा दिखता है हमारी ग्रेवी में ठीकनेस काफी अच्छी आई है और साथ में इसका कलर भी देखिए कितने अच्छे से लाल है अब ग्रेवी पनीर सारे अच्छे से पक चुके हैं यह सौफ करने के लिए रेडी हैं गर्मा गरम रोटी या चावल के साथ मज़ा लीजिए हमारी रेसिपी धाबा पनीर मसाना रेडी हो चुकी है प्लीज यह रेसिपी ट्राएं करें और अपने कमेंट्स हमें जरूर दें हमारी रेसिपी ट्राएं करें अवाल करें से अबर दूर के लिए आपने हैं जरूर अच्छे यह रहाँ हैं तो पिर दूर दूर उन्से में मुझे गरे खिल्षन और हा वाल किया रेडी हैं यह दो पिल्यक्तों पिल्ग्स घाएंटों जो पिलेग करें भी रेड़ी एगल झाल झाल